आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Mutualism के एग्जाम्पल्स पढ़ने वाले हैं। दो एग्जाम्पल्स आपके सामने ये बोर्ड पे दिख रहे होंगे, बट लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आपको बता देना चाहते हैं कि अभी हम लोग हैं कहाँ, अभी हम लोग एग्जिस्ट कहाँ कर रहे हैं। तो हम लोग स्पेसिफिक इंटरेक्शन पढ़ रहे थे। स्पेसिफिक इंटरेक्शन में इंट्रा स्पेसिफिक इंटरेक्शन था और इंटर स्पेसिफिक रिलेशनशिप था, जिसमें कि हम लोग इंटर स्पेसिफिक का फर्स्ट सेक्शन था दैट इज कॉल्ड पॉजिटिव वाला का फर्स्ट सेक्शन था दैट इज कॉल्ड Mutualism. उसके छह एग्जांपल्स आपको पढ़ने हैं, उसी को हम लोग वन बाय वन पढ़ने वाले हैं, राइट। मेरा नाम है vishal और आप देख रहे हैं Informalscience. चलिए समझ लेते हैं। देखिए आपके सामने ये पिक्चर है और इस पिक्चर को ही आप जैसे ही मेमोराइज एक या दो बार करेंगे, ये पिक्चर आपके दिमाग में फिट हो जाएगा और उसके बाद फिर बायोलॉजी आपको याद वाद करने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये फिगर आपके दिमाग में पूरा चल जाएगा और इससे जितने भी सवाल फिर आएंगे आप फटाफट उसको करते चले आएंगे, चले जाएंगे। तो आइए समझते हैं। देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग अंदाज है हमारा। देखिए कैसे। सबसे पहले हम लोग examples of Mutualism में पहले हम लोग Mutualism का डिफिनीशन पढ़े थे कि Mutualism एक ऐसा रिलेशनशिप है जिसमें कि दोनों ऑर्गेनिज्म जो इंटरैक्ट हो रहे हैं उनको फायदा होता था, नुकसान किसी का नहीं होता था, राइट, पॉजिटिव का था। इसलिए तीन मह-, महत्वपूर्ण पहलू थे उसके कि साथ में कोई इवॉल्व करते हैं, इनमें को एग्जिस्टेंस मिलता है और को एक्सटिंक्शन होता है, मतलब साथ साथ इवॉल्व होते हैं, साथ साथ एग्जिस्ट धरती पे करते हैं और अगर एक चला जाए तो दूसरा भी तड़प तड़प के जान दे देता है। तो असली प्यार तो इन लोग बीच में दिखता था। एक हम लोग ग्राफ पढ़े थे, राइट, यहाँ पे था पॉपुलेशन डेंसिटी का, इधर टाइम था और हम लोग इस तरीके से ग्राफ देख रहे थे कि अगर एक ऑर्गेनिज्म का पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ रहा है तो दूसरे का भी बढ़ेगा, एक का घटेगा तो दूसरे का भी घटेगा, ये रिलेशनशिप पढ़े थे, राइट। अब देखिए पहला आपका जो एग्जाम्पल्स है वो है आपका Termites और Trichonympha का। आखिर है क्या Termites? दीमक जानते होंगे, दैट इज कॉल्ड Termites. उसके बाद है अगला Trichonympha. Trichonympha एक तरह का, अ, प्रोटोजोआ है जिसमें कि फ्लैजिला लगे होते हैं, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स होते हैं। अब देखिए यह है Termites. Termites अपने भोजन में पेड़ पौधों को खाती है, लकड़ियों को खाती है, ठीक है। अब लकड़ी खा तो लेती है लेकिन एनिमल्स के अंदर कोई भी सेलुलोज को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम अंदर में नहीं होते हैं। नोट पॉइंट आपका ये बता रहा है। अब चूंकि सेलुलोज को कोई डाइजेस्ट करने वाले नहीं है तो इसको तो अनपच हो जाएगा, इसको तो दस्त होने चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इसका मदद करता है Trichonympha, जो कि एक तरह के फ्लैजिलेटेड, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन्स हैं। अब देखिए इसके पास क्या होता है, यह है आपका Trichonympha. इसके पास एक स्पेशल एंजाइम होता है दैट इज कॉल्ड सेलुलेज, राइट। अब ये जो सेलुलोज, सेलुलेज एंजाइम है, बाय द वे ये है इसका फूड खाया हुआ है लकड़ी वगैरह, तो ये एंजाइम क्या करता है, इस फूड पे लगता है, इस फूड को फर्दर क्या करता है, एंजाइम तोड़ देता है। आपको पता है एंजाइम क्या करता है, उसको ब्रेक डाउन करते हैं। अब एंजाइम इसको ब्रेक कर देते हैं और इस सेलुलोज को कन्वर्ट कर देते हैं आपका सिंपल ग्लूकोज में। अब देखिए ग्लूकोज है, अब ये सिंपल हो चुका है। अब क्या करेगा कि ये Termites अपने फायदे के लिए, अपने एनर्जी इस्तेमाल करने का इस्तेमाल करने के लिए इस ग्लूकोज को इस्तेमाल करेगा और अपना जीवन यापन करेगा।
तो देखिए इसमें दोनों ऑर्गेनिज्म को फ़ायदा हुआ कि नहीं। अब कहिए कि देखिए इसको इसका जो फूड था वो डाइजेस्ट होकर के मिल गया, बनाए बनाए खाना। उसके बाद जो ये Trichonympha थे इसको रहने के लिए उसका घर मिल गया, उसके बॉडी में ही अंदर में रहता है। तो दोनों को आपस में फ़ायदा हुआ, नुकसान किसी का नहीं है, एक के बिना दूसरे का ज़िंदगी अधूरा है, राइट। एक नोट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार, इसलिए बता दिए। अगला एग्जाम्पल्स है Lichen का। Lichen जो कि एक तरह से हम कहें तो फंगस और एल्गी के एसोसिएशन होता है। बहुत, अ, video lecture में हम लोग लास्ट क्लास में या फिर और कुछ वीडियो पुराने वीडियोज में पढ़े भी हैं। अब देखिए ये Lichen का आपको समझने के लिए डायग्राम देखना है। ये जो थ्रेड दिख रहा है उसको आपको कंसीडर करना है कि that is called fungus, क्योंकि फंगस का क्या होता है, फिलामेंटस होते हैं, उनमें फिलामेंट होता है वगैरह, ठीक है। अब इसके बीच में जो ग्रीन कलर का दिख रहा है इसको आपको कंसिडर करना है एल्गी। इस तरह के ही रिलेशनशिप होते हैं। एक टिपिकल डायग्राम आपके लिए बनाया है। अब देखिए फंगस और एल्गी, अब देखिए दोनों कैसे एसोसिएट करते हैं, कैसे एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। फंगस जो है वो इसको एल्गी को रहने के लिए शेल्टर प्रदान करते हैं, रहने के लिए जगह प्रदान करते हैं। अपना इनका जो, अ, नेटवर्क जैसा हाइफा होता है, बहुत सारा जो फिलामेंट होता है उसके बीच में जो नेटवर्क जाल बनता है उसमें क्या करते हैं, that is called algae फंस के रहते हैं। उसके बाद ये जो फंगस हैं और जो एल्गी हैं, वो एल्गी आपको भी पता है कि ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। फोटोसिंथेसिस करेंगे तो फूड प्रोड्यूस करेंगे और इसी फूड को फंगस चूंकि, अ, क्या बोलते हैं दूसरे पे डिपेंड करते हैं, हेटेरोट्रॉप्स हैं, तो इसी फूड को फंगस क्या कर लेगा, इंटेक कर लेगा। दोनों का फायदा हुआ कि नहीं। फंगस को मिल गया क्या, अ, खाना, और एल्गी को क्या मिल गया, रहने का जगह, दोनों का काम चलता है। अब देखिए क्वेश्चन पूछने का ढंग आपको बता रहे हैं शुरुआत से ही कि इकोलॉजी में जो क्वेश्चंस होते हैं वो सिंपल होते हैं, लेकिन उसका पूछने का ढंग बदल जाता है। जैसा कि एक सिंबल आपको ये भी बताया था कि ये सिंबल है तो इसका मतलब आपको Mutualism समझना होगा, प्लस मतलब दोनों का फायदा, और ए एरो दोनों तरफ है मतलब क्या, रिलेशनशिप। अब देखिए इस रिलेशनशिप को नाम अलग-अलग दिया जाता है। कुछ लोग बोलते हैं कि इस रिलेशनशिप को मास्टर और स्लेव रिलेशनशिप भी बोला जाता है। देखिए लॉजिक क्या है, चूँकि इनका अमाउंट ज़्यादा होता है, जो एसोसिएशन होता है इन लोग दोनों में, जो इंट्रैक्शन होता है उसमें ये फंगस का जो अमाउंट है वो ज़्यादा होता है, जिस वजह से इसको मास्टर माना जाता है और इसका अमाउंट कम होता है। देखिए लिख भी दिए अमाउंट कम होता है, इसलिए इसको स्लेव माना जाता है। एक और रिलेशनशिप इसको नाम देते हैं, that is called husband wife relationship. अब देखिए यार इसका लॉजिक मेरे पास नहीं है कि हस्बैंड और वाइफ, बट आपको ध्यान में रखना है कि हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप भी बोला जाता है। उसके बाद एक और बहुत ही एक टेक्निकल टर्म्स है, that is called helotism. Helotism इन जो रिलेशनशिप होता है जिसमें कि आपस में शो करते हैं Mutualism इन लोग दोनों ऑर्गेनिज्म, इसको हेलोटिज्म के नाम से भी जाना जाते हैं। तो ये तीन अलग-अलग नाम था, आपको कई बार ये नाम दे करके ही क्वेश्चन पूछ देगा। तो ये दो एग्जाम्पल्स उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अब समय आ गया है आपको सॉरी बोलने का। वो किस लिए? क्योंकि आप देख सकते हैं video का लेंथ छः सात मिनट का हो गया है और मेरे जो एक्सपेंसेस हैं, जो मेरी मजबूरियां हैं, वो इससे ज़्यादा लेंथ की वीडियो बनाना अलाउड नहीं करती हैं। लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि अगर आपका सपोर्ट रहा तो एक दिन वो भी समय आएगा जब हम फुल लेंथ video एक ही एक ही वीडियो में पूरा का पूरा लेक्चर को, अ, समराइज करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। तब तक हमारे इस channel the Informalscience को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। Thank you.